प्रदेश प्रोग्राम दे बिच निगा स्वागत है। प्रिश प्रिश प्रका है। जाके ही जाना है जिए मुफ्त भी जा रहे हैं तो कि टुकटी साल या दो तिन साल तो उसी अपनी जिंदगी दे एहम हिस्सा जड़ागा वो इन्वेस्ट करन जा रहे हूं वो दा फूरूट की ता नो मिलना है तो अड़े जायज होन देने सौाल और सौाल ना दे जो आप द सौाल आ जान दा नंबर फ्रेश करन दा एही मतलब होन दा है कि तुसी अनदी कंपनी अनदी एक्सपार्ट से इनाड अपने जड़े शंके ने ओ दूर कर सकते हैं तो शो दी इसी जड़ी है कि शुरूआत करेंगे मेरे नाड ने स्टेडी फीड्स तो पहले महमान वरन चा इनननों सी काफी समय तो जड़ा है का सदा दे रहे सी के समय दी काठ होन कारन आज ही मौकर मिला कैसी फ्री एजुकेशन जर्मन दी पालसी बारे तो अड़े नाड गलन सांजी है शुरूआत करेंगे पहला ता इस कंपनी बारे तो अड़े जैन दे विच बहुत स्वार होन कि कि की सर्विसेज दे रहे हूं जी पहले पूरे पंजाब नू पूरे नौर्थ हेरिया नू मेरा प्यारबरा सासरीकाल ते संदुपाजी एक्चली मैं थोड़ा जर्मनी विच वाले असी ओदे विच जदो असी जाई आगे पहले मैं तो अनू थोड़ा इंट्रोडक्श असी एक साफ सुथरा प्लाटफॉर्म लेके जिदे विच एजुकेशन नू असी हर बच्चे लई हर पढ़न लिखन वाले ने एकुली और एकुल लेवल्स पर प्रोवाइड कर सके इसलिए हम सिरफ जर्मनी के लिए एजुकेशन में डील कर दो कंपनी वारे मैं थोड़ा संदु जी कंपनी वारे में हम सिर्फ यही कहने जैसा वर्ण जी ने बताया कि और गनिक फार्मिंग ऐसी और गनिक एजुकेशन जब मैं खुद बच्चा था तो बहार आया आकर देखा तो एक प्रॉब्लम जो हमें फेस होती है कि हमें ऑप्शन तो सारे दिखाए जाते है एंड रिजल्ट हमें बताया जाता है कि आप यहां कमाएंगे आप इस पर्टिकॉर सेक्टर को जोइन के लिए इसकोप इसका है जबकि इसकोप आज के दे मैंने देखा हर चीज का है अगर वो एजुकेशन अच्छी हो जाए तो हमारे लिए आगे बहुत कुछ मिल सकता है इसलिए यह चीजे जब मुझे पता लगा जर्मनी मेड इन जर्मनी सब कहीं भी टैग लगा हो तो क्वालिटी दी गुरंटी है इसलिए फिर हमने यह प्रमोट की कंपनी की जर्मनी भेजना है तो जर्मनी में जाना है तो यह एक ऐसी ती आपिसर कनॉट प्लेस में हैगा दिल्ली एक सेंट्रल लोकेशन है इस करके वहां पे बच्चे कहीं से भी आप डिल्ली में कहीं भी रहे हम तक पहुंच सकते हैं अब प्रॉब्लम यह आते थी पंजाब की कि पंजाब के कुछ बच्चे हम बहुत पहले 2009 में 2010 में बच्चे भेजे उन लोगों के रेफरेंस से कई बर हमारे पास लोग आते थे कि दिल्ली बहुत दूर पढ़ना है जैसे एक फैमली थी वह यूएन में जॉब करते थे तो यह मैं वताया उनको अब होता क्या था कि जो यूएन में जॉब कर रहे हैं तो सब अलग अलग गाओं से हैं लेकिन डर यह रहता कि रेफरेंस मिल गया अंकुर जी समस्या पंजाब दी होर होगी है ना जिदे तुसी दासरे में स्वाल जड़ा है जवाब मैं देना चाहूंगा कि पंजाब देश में अन्नी होगी है कि बच्चा उठके चंडी गड़ दिल्ली जान दी वजाय हो अपने हलके दी चोटी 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 करो जाज पर ताल करो कंसल्टेंट वारे देश वारे रिसर्च दे रहें करो ताहीं जड़ा है अपन चार लाग पर किन्नी रिसर्च कर दें कंपनी देविच गड़े मार दें जिन्दगी दी इक तो अड़ी गड़ी है कार है जिने तो अनु अंबर देव पर पहुंचाना बेचना चाहता है लेकिन अच्छे तरीके से ठीक है आप और डी गाड़ी लेते हो आपको मिलता है न कुछ सटिस्फेक्शन मिलता है इसलिए आप लेते हो तो इस करके वरुन मेरे बहुत पुराने दोस्त है इन पर ही मुझे फिर भरोसा हुआ इन से मैंने रिक्वेस्ट की क आप वहां पर वह चीज देखिया तो इस करके क्योंकि यह चंडीकड को पंजाब को मेरे से ज्यादा बहतर जानते हैं तो इस करे हमने पिर इनके साथ लास्ट यर हमने यह उफिस ही प्लान किया तो आपको कोई पैसा नहीं देना जी नहीं तुसी पढ़ाई वस्ते कोई प प्रोग्राम होंगे वह आपकी लास्ट क्वालिफेकेशन पर बेस्ट होते हैं तो उसके बेसिस पर आपको एजुकेशन मिलती है पढ़ाई हंची मैं दो तिन स्वाल लिख रहा है कि जदो बच्चे नों सी गल्ग जर्मन फ्री एजुकेशन दी करने हैं ता पंजाब दे बहुत बच्चा बेट है पहला सब तो ज्यादा वड़ी तदाद जड़ी है ताई लख बच्चा पंजाब दे बिच पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड तो प्लस टू कर दे और पंजाबी इन इस्टी या बाकी दियां जड़ी इन इस्टी है उना दिनार सबंदत आर् पंजाब सब्चेट बिलकुल पॉसिबल है जी पर उसमें हर एक बच्चे की अलग से प्रोफाइलिंग होती है एक बच्चा 55% का दूसरा बच्चा साड़े 54% का उन दोनों की प्रोफाइल अलग है हम हर एक प्रोफाइल को इनडिविजुल इस्टी करते हैं उसके हिसाब बसको आफरीес बढ़ए लाते हैं और सबसे इंपौरेटेंट बाद最 इसको सब्सेल है क्या होती है कि वह पढ़ना क्या चाता है क्योंकि अलग सिर्फ जाना चाते हैं पेट्रोल पंपे काम करना चाते हैं, क Tilak करूं, तो आपका मकसद, इस्वा क्यू हैं। आपको क्या लगता है इंडिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है आज की सब तो बड़ी जड़ी दिक्कते इस वक्त पंजाब देविच एजुकेशन प्विट तो देखी जारी एक ता सब्जेक्ट जड़ी जिन्हों कह सकते हैं कैसे जड़ी परदे हैं चीज़ां बहु इसे करके में रखल बच्चीज़ एक हमारी देश की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे पास है पर उस यूद्ध के लिए कोई डारेक्शन नहीं है वह पास सिरफ यूद्ध है और हर नुकड कॉलेज पे कॉलेजिस खुले हूए है लोग बी टेक कर लेते हैं एम टेक कर कर लेते हैं बीकॉम कर लेते हैं उसके बात है हमारे हैं जो यह काउंसलिंग होनी चाहिए कि आपने क्या पढ़ना है वह आठवी क्लास के बाद शुरू होनी चाहिए कि आप पढ़ना क्या चाहते हैं आप बनना क्या चाहते हैं आप बिजनस फैमिली से हैं सर्विस फैमिल तो जिस मुद्धे पर मैं आ रहा था कि जर्मनी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम और हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम एक ही है human resource हमारे पास बहुत ज्यादा है उनके पास बिलकुल भी नहीं है स्वाले खड़ा है कि मैंनों थोड़ा कैनेडा देनाल कंपेर करां उन्होंने कि स्केल्ड जिड़ा छोटी उमर दा बच्चा ओ चाहिदा है जिदे इंग्लिश हाई होगे जिदे को परसेंटेज बहुत अच्छी होगे पढ़ाई नाल टूटेन होगे जर्मन जड़ी है तु सब्सक्राइब कर सकते हैं सर आप कोई कोर्स सोचो वो उनके पास है लेकिन हमारे हैं बच्चे को बच्चपन से प्रमोट क्या कि जाता है कि आप आप आई पेमटी का एक्जाम दो हमारे दिमाग में शुरू से दिगाता है अगर आप डॉक्टर नहीं बने एंग्जिनियम यह जा जाके उनको आप वो और अप्शन दोगे तो वो बेस्ट कर पाएगा जी फ्री एजुकेशन है किने इंटेक के जर्मन बूरोट एक समय और एक विंटर एक अप्रिल और अक्टूबर अज यह थियुति तेहरी कार्या कर रहे हैं अक्तूबर दी किन्ना चरप एला औ तो तरह दे बच्चे साहनों सुन रहे हैं एक ता बच्चे जड़े नाकाम होगे चैनेडा तो विजा रफ्यूज होया उस्टेलिया तो होया नुजलेंड तो होया जाँ अपलाई नहीं किता दो तिन साल तो जॉब कारें नहीं एक काली है परसो रजल्ट आएगा कुछ दिन साही छोड़ चुके हैं तब भी कोई फरक नि क्यूंकि जर्मेनी में गयाप का कोई फरक नियुक्ति आपका 20 साल का गयाप को तब भी कोई फरक निपड़ता है में मुद्दा है उनके लिए पढ़ाई और हुमन रिसोर्स को डेवलप करना है संदू जी हम एक एसेड पचास लाक रुपे की कम से कम की पढ़ाई आपको जीरो पैसे में करा रहा है तो उसका कोई तो मकसद होगा उनने स्किल बच्चा चाहिए वो स्किल वो देंगे उनके वो सब कुछ वो करेंगे पर आप में वो केबिलिटी होनी चाहिए उसी तरह अगर जैसे बीए का बच हैं जर्मन और इंग्लिश दोनों में जड़ा एक स्वाल अड़ेगा सोचा जाओगा और हडल बनेगा बच्चे हैं कि मैं जर्मन चला जाओंगा दो चीजां तुसी मोटी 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 आ दासते हैं गैब कोई दिक्कत नहीं 55-60% बड़ा बच्चा हर फील्ड बड़ा बच कैनेडा नु जानवाले बाकी देश नु जानवाले आज कल आयल सेंटर पर इने बच्चा साड़े 5-6 बैंट साड़े 6 लेके चले जाना दा है जो तो जर्मन दीगाल हूंदी है की सानु जर्मन लेंगवेज जड़ी है कि सिखनी पर की मेंडेटरी है या अंग्रेजी ना साड़ा काम चल सकता है बिलकुल भी मैंडेटरी नहीं है पर मैं एक बार आपका ध्यान आयल्स पे लाना चाहूंगा आयल्स इस नौट डाट इंपॉर्टन आयल्स आपकी सर्टिफिकेशन है कि आप जिस भाशा में पढ़ने जा रहे हो वो भाशा आपको आती है में चीज में बहुत सारी प्रोग्राम से जर्मन में भी है चोटा से एक्जामपल है हमारे देश में बहुत डाइवरसिटी बहुत जादा डाइवरसिटी है अब कोई साथ इंडिया से हमारे आगर आएगा तो हम तो पंजाबी बोलनी चोड़ेंगे उसी को टूटी पूटी इंगलि जैसे जो भी है बोलनी पड़ेगी उसे हमारे लिए यहां पर आके अकॉमडिट करना पड़ेगा उसे एफर्ट लेने पड़ेंगे उसी तरह जर्मनी में इंग्लिश में पड़ा ही होती है बहुत सारी पड़ाइवरसिटी बिल्कुल जी बिल्कुल है फ्री जी मैं तुसी जर्मनो लेके की सवाल पुछिदा बचाज सबसे पहले सवाल तो होता है मैं पक्का हो जाओं सबसे इंग मैं बच्चे कि कोई समय पजाओं जबकि पी यर से से बटर हमें सेटल होना चाहिए पी यर के लिए मैं आपको बताना चाहंँगा कि अगर बच्चे को जर्मन तो आप 21 मेने पी आर मिल जाती है ऐसा एमबसी की वेबसाइट पे भी है हाँ मैं लिंक बच्चे को दिखाते हैं तो करने चे फैदा है तो करने चे फैदा है या उते जा के पैरलेल कर लेना सर यही एक चीज है जो मैंने 2009 से नहीं करी मेरे पास जातकर जितने लोग भी हैं वो क्या करते हैं कि बच्चे को यहां से लैंगविज को भेज दिया और बात खतम हो गई मैं पूरी जम्मेदारी लेके चलता हूँ अगर आपको लैंगविज सीखनी है सर लिट्रेचर जो होती है वो हर भाषा की एक है पंजबी कित्थे भी सीख लो वो सेम ही होगी एकसेंट अलग अलग हो जाता है तो वही चीज उनको मैं सिखाता हूँ बच्चे को यहीं पे हम सिखाते हैं और वहां से कम पैसे में होता पाड़े पांच लाग छे लाग रुपे इतने तक लग जाते हैं प्लस जर्मिन आना जाना आपका खड़्चा प्लस काम नहीं कर सकता हो वह डिगरी प्रोग्राम में काम है लाओ बाकी लैंगविज कोर्स या कोई आप फाउंडेशन कोर्स करते हैं तो कुछ है लाओ तु इजुकेशन करनी है उदे इनने परसेंट नंबर चाहिए या तो अड़ा फील्ड दे विच कोई एक्सपिरेंस चाहिए लाओ की चाहिए लाओ शर्ट सिर्थ यह कि आप काबिल होने चाहिए लाओ की शर्थ यह है कि आपको वहां जॉब मिले तेड़ साल का आपकी पढ़ हमाई तरह नहीं है कि पच्चे ने करा इंजिनरिंग और इंजिनिंग करके बच्चा पहुच गया आपके मैनेजमेंट में उसके बाद आई एस की तियारी करने लग जाते है वहां शुरू से फोकस होता है तो सिर्फ यह है कि आपको काबिल होने चाहिए हो काबिल होने के पाद आप अपनी प्यार अपलाई उनको भी तो काबिल लोग चाहिए है नौर्मल सी बात है यह किन्नी डुरेशन दा कोर्स एक बच्चे नो चूज करना चाहिए है कि हो पक्का हो सके सर पक्का होने के लिए उसके डिग्री प्रोग्राम से हम डील करते है तो अगर बैचल इक साल की डिग्री यह हां कॉम्पीट कर लैफ यह मैं से एक साल का क्वंपुलीट कर अपकर गिरीमेस our मईं अर्वान्टीयूक जिसमें पूरे जगे से जो अच्पर यह सुन हुए छज़र हम वा पर जह जो बहुप कर तो बहुद ध रहे साल को ठीक नीज हो जल करते हैं अभी इस बारे में हम आपको और डिटेल में तब बताएंगे जब पर्टिकुलरी एक शो हम उसी चीज के लिए रखेंगे तो अभी सिर्फ यह है कि एक साल के जो फाइनल एक्जाम है उसकी परप्रेशन हम करांगे एक बच्चा जड़ा शो सुन रहा है और दमाग क कर दो कर दो कि एक शो अपर जा जा सकती है क्रियोस्टी पैदा होगी अबाट उन्हों नहीं पता कि मेरे जड़े डाकुमेंट ने जा मेरी अडमिशन है ऑफर लेटर है फीस है फांड ने ओ की की ने मोटी मोटी थोड़ा दस्टों के सब तो पहला स्टेप की ओ लिए की च सब्सक्राइब कर दो कि हमारे इंडिया में आपको भी पता है कि दुनिया जहां की चीजे बनती है तो डिग्री वनना कोई बड़ी बात नहीं है हम अपने हाथ पहले पके करके चलते हैं उसके बाद बच्चे को आगे कुछ बताते हैं जो आगे एक आफ़ते बाद प्रूब लागी के इट से जैनूर फिर उस तो बात उसके बाद उसको ऑप्शन दिये जाते हैं जिस फील्ड में वो इंटरस्टेड़ है और हमारे हिसा जाते हैं उसकी डियुरेशन उसमें क्या चार्जिस है या नहीं है एजुकेशन तो बेसिकली फ्री ही है अगर आपको आइल्स चाहिए तो कितना मिनिमम बैंड चाहिए क्या चाहिए वो सारी कोस बाई को इसको डिटेल दी जाती है उसके बाद अगर बच्चा इंटरस्ट परसंट का है तो वो मास्टर्स फ्री में कर सता है इंग्लिश में मास्टर्स कर सता है चोटा से एक्जामपल यह है तो उसके लिए बस बीटेक की क्वालिफिकेशन उसकी होनी चाहिए पास बैक्राउंट ठीक होना चाहिए और आपको जब हम वीजा प्रोसेस होगा तो अधियारी आज होनी चाहिए यह आईल्स की बात नहीं करें आईल्स वाद में भी दे सकता है अकैडमिक तयारी आज होनी चाहिए अडमिशन आगी बच्चे दी उस तो बाद कोई फंड शो करने या बच्चे लिए को ओर फॉर्मेल्टी जैगी एक ब्लॉक्ड अकांट होत होता है अपने खर्चे निकालने के लिए जो 80 अवन्त होता है अप्रोक्सिमेटली ट्वेंटी आज वीग जो आपके 120 फुल डेज इन यर ठीक है तो हर कोई बच्चा जाते ही पहले दिन तो पार्ट टाइम पर लगनी जाता है और नाम उसे नकरेज करते हैं हर बच्चा ज 8640 यूरोस कीजी 8640 यूरोस इनो के अप्रोक्सिमेटली सवाच्छे लाग के आस पास आज की डेट बच्चे दैना हां जी बच्चे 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 लगा लिगे जो किस्तों में उसको वापस मिल जाती है एक साल लेगी 8640 डिवाइड बाइड बाइड इसके लिए रिलीज होते हैं वो से यूज करना चाहता है यूज करे वरना पार्ट ताइम से अपना घर्चा निकाले एड दी एंड ऑफ वापस बेच सकता है यह वाँ रखे रहे उसकी मरसी तो अडे मतावक तो उसी दिली जड़ा ओफिस बनाया फाइल ना चकिया अडिम करना चाहूंगा वह 100% क्यूं है उसके पीछे सिफ एक रीजन है हमारी ट्रेनिंग बच्चा जब हमारे पास आता है हमारी कांसलिंग तब ही चुरू हो जाती है संदु जी जो बच्चा जैसे हमारे पास आया पहले उसकी प्रोफाइल बताया बताने के बाद उसको लिस्ट वह जाताँ है सmal छोघू क definition की उसके चीजार्य तोसी की पास आख रहे हमारे झाना चाहे या हम अरे बारे में ज अब तक के बादे हो और इसके बेद के बाताना हुआ जाीए यही चीज होती हम ने आज तक किसी बच्चे का कोई असो पी नी बनाया हम उससे कहते हैं हम उससे अच्छा कर देंगे लेकिन लिखना आपको पड़ेगा हम बच्चे को वहां से ट्रेनिंग देते हैं और उसका बहुत अच्छी रिजल्ट है जो हम सोच भी नहीं सकते तूडेंट्स ली जर्मन देविच यहां को नेगटिविटी क्यों नहीं है सिर्फ वो बच्चे परिशानी होती है जो बच्चे लैंगवेज में जो सीखना ही नहीं चाहते हैं आज मैं पंजाबी पंजाब आया हुआ हूँ तो पंजाबी में समझना लग गया हूँ थोड नहीं जो बच्चे नहीं थोड़ा सोचना चाहिए लिए क्यों कि पंजाब देविच पंजाब देविच यॉर्प नू बेचे जन देशान नू बेचे जन दाया है कहके कि विदावट आयल्स मतलब है कागजदा टुकड़ा नहीं है कोई गल नहीं बट लैंक जड़ी है विए प्रेशर लेंड लोडनी अगर बच्चा टैलेंटेड है अगर बच्चा कुछ बनना चांदा है ता जर्मनी उसके लिए बेस्ट ऑपरचुनिटी है अज की डेट में और हमेशा ही रहेगी क्योंकि पढ़ाई के बाद नौकरी के लिए टाइम देना नौकरी के बाद व को पहले से बता के बेजा जाता है अज दा शो सिर्फ एक इन्फोर्मेशन सी के जर्मन फड़ी एजूकेशन हर बच्चा ले सकता है कड़ी कड़ी हो दिया शर्ताने होना से अगले आपते जड़ी हैंगे उगल करेंगे स्पेशली आर्ट्स वाले बच्चा हैं दी मेडिकल बच्चा हैं दी नौनमेडिकल बच्चा हैं दी कमर्स बच्चा हैं दी किस कि 이डिया दे विचिस द्रहP लेना है तो हनो काम्याब भी होन लlor Union सेट्ल्मेंट करना हर लिया पी इर कर लाए सब्सक्राइब अपने दोस्तर निवीर संदूने अगे देतान बात सब्सक्राइब